हमारा फर्स्ट वीडियो है एंड uh, ये बेसिकली मेरी मम्मी को सिखाने के लिए है कि google slides कैसे यूज़ किया जाता है और google slides काफ़ी काम की चीज़ होती है। इस ऐप को सबसे पहले हम इंस्टॉल करना सिखाते हैं। तो सबसे पहले हम प्ले स्टोर में जाएंगे और स्लाइड्स सर्च करेंगे और ये google slides आएगा। यहाँ से इसे इंस्टॉल कर लेंगे और इसे ओपन करेंगे। तो बैकग्राउंड यहाँ पे ये है कि मेरी मॉम एक योगा और नेचुरोपैथी की इंस्ट्रक्टर हैं और उनको लोगों के साथ posters शेयर करने होते हैं। तो वैसे तो google slides आपका बहुत सिंपल स्लाइड्स बनाने के लिए काफ़ी अच्छा एक प्लेटफॉर्म बन जाता है और आप इसे as a slide show show भी कर सकते हैं एंड आप इसे प्रेजेंट कर सकते हैं अपने डिवाइस पे ऐसे और साथ में बात कर सकते हैं या उस तरीके की चीज़ें कर सकते हैं। पर उसके साथ साथ google slides छोटे छोटे posters बनाने के लिए, सिंपल सिंपल posters बनाने के लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करता है। ये सिंपल है, इसे सीखना आसान है और it just gets the job done. अब हम आते हैं इसके लाइक तो सबसे पहले योग की जो स्लाइड्स हम बनाते हैं तो हम उन्हें ए फोर शीट में के साइज़ में बनाना पसंद करते हैं। अदरवाइज़ जो नॉर्मल स्लाइड्स बनते हैं वो आपके स्क्रीन के शेप में बनते हैं सिक्सटीन इस टू नाइन, क्योंकि वो प्रेजेंटेशंस के लिए बने हैं। इसको स्क्रीन पेज के सेटअप को चेंज करने का जो ऑप्शन है वो आपको इसका मोबाइल ऐप नहीं देता है। मोबाइल ऐप की फ़ीचर्स जो हैं वो डेस्कटॉप google slides से थोड़ा सा सी थोड़ी सी लिमिटेड ही होती हैं। तो हम लोग देखते हैं कि अज्यूमिंग कि ये हमारे पास ऑलरेडी है एक स्लाइड जिसका जो पेज सेटअप है वो मोबाइल के रूप में किया हुआ है, मतलब एक ए फोर शीट में किया हुआ है वर्टिकल। हम लोग अब इसमें स्लाइड्स बनाना सीखते हैं। तो सबसे पहले हम एक नया स्लाइड बनाना चाहेंगे। मान लीजिए हम एक पोस्टर बनाना चाह रहे हैं, तो उसके लिए यहाँ पे एक प्लस बटन है, इसे दबाने से हमारे स्लाइड शो में एक नया पेज आ जाएगा। तो पेज के लिए कुछ ऑलरेडी प्री फॉर्मेटेड लेआउट्स हैं। ये लेआउट्स हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि अगर आप ये चुनिएगा तो आप उसे बाद में ऐसा नहीं कर सकते हैं।
पर ये आप मतलब यूजुअली आप इनमें से कोई भी यूज़ कर सकते हैं जिससे आपका काम थोड़ा फास्ट हो जाए। और अगर आप चाहते हैं कि सब कुछ स्क्रैच से करें तो एक ब्लैंक लेआउट से भी आप शुरू कर सकते हैं। तो हम अभी के लिए एक ब्लैंक लेआउट शुरू करेंगे। तो देखिए, ये पहले मेरा पहला स्लाइड था, ये दूसरा स्लाइड में हमको एक ब्लैंक पेज मिल गया। अब हम देखेंगे कि इसमें एक इमेज कैसे ऐड करते हैं। तो एक इमेज ऐड करने के लिए हम लोग, या कुछ भी इंसर्ट करने के लिए, जैसे एक नया पेज ऐड करने के लिए यहाँ वाला प्लस बटन हम लोग यूज़ कर रहे थे, वैसे ही पेज में अगर कुछ भी ऐड करना है तो उसके लिए इधर वाला प्लस बटन हम लोग यूज़ करेंगे। इसे इंसर्ट बटन बोलेंगे। तो इंसर्ट बटन को जितने बार भी हम दबाएँगे तो हमारे पास ऑप्शंस आएँगे कि आपको क्या इंसर्ट करना है अपने स्लाइड्स में। और जैसा हम देख सकते हैं कि हम एक टेक्स्ट इंसर्ट कर सकते हैं, इमेज इंसर्ट कर सकते हैं, शेप इंसर्ट कर सकते हैं, लाइन इंसर्ट कर सकते हैं, टेबल इंसर्ट कर सकते हैं। हम इसमें कुछ भी इंसर्ट कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग मान लीजिए एक एप्पल के माउस पे बना रहे हैं एक प्रेजेंटेशन, ठीक है। तो हम लोग एक इमेज इंसर्ट करेंगे और यहाँ पे दो ऑप्शन मिलते हैं हमको, या तो हम ऑलरेडी हमारे फ़ोन पे अगर कोई फ़ोटो सेव्ड है तो उनमें से किसी को इंसर्ट कर सकते हैं, या फिर आ, हमारे इंसर्ट इमेज में वापस गए, कैमरा से हम इसे अलाउ करके ऐसे ही एक फ़ोटो खींच सकते हैं। तो अभी मैं इसी से एक फ़ोटो खींच के सीधे इंसर्ट कर दूंगा। फोकस करेगा तो मान लीजिए मैंने एक फ़ोटो खींचा और उसे मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब ये मेरे पूरे पेज में इंसर्ट हो गया। अब हमें ध्यान रखना है कि हम कभी भी इस हैंडल से इसे रिसाइज नहीं करेंगे। जैसा कि हम देख रहे हैं कि इससे इमेज का जो एस्पेक्ट रेशियो होता है, यानी कि इमेज चपटा हो जाता है। किसी भी चीज़ को अंडू करने के लिए ऐसे अंडू करते हैं। और देखिए कि हमने फ़ोटो को इंसर्ट करना भी अंडू कर दिया, तो उसे एक बार रीडू किया और ये फिर से आ गया। अब इसे मान लीजिए हमें सेंटर में रखना है, ठीक है। अब इस पर हम एक टेक्स्ट ऐड करना चाहते हैं। तो जब भी हम कोई टेक्स्ट ऐड करना चाहते हैं तो फिर से हम इंसर्ट बटन में जाएंगे और इंसर्ट में जाके हम टेक्स्ट लिखेंगे, ठीक है। और हमारा टेक्स्ट जो होगा उसका जो स्टाइल है वो हम पहले ही कर लेते हैं, ठीक है। ये आ, इस बटन का नाम है फॉर्मेट। आपका टेक्स्ट का जो फॉर्मेट होगा वो इससे आप सेट कर सकते हैं।
सबसे पहले हम फ़ॉन्ट देखेंगे कि क्या क्या फ़ॉन्ट हमारे पास अवेलेबल है। इतने सारे फ़ॉन्ट्स हमारे पास अवेलेबल हैं। आ, हमें एक डिस्प्ले फ़ॉन्ट चाहिए या फिर हमें एक हेडिंग फ़ॉन्ट चाहिए। जो काफ़ी ज़्यादा बड़े बड़े फ़ॉन्ट्स होते हैं, जैसे यहाँ पे आपका एक अल्ट्रा है, इसे एक डिस्प्ले फ़ॉन्ट कहा जाता है, जो बड़े बड़े डिस्प्लेज में यूज़ करते हैं। नॉर्मल टेक्स्ट के लिए Verdana, Trebuchet, Spectral, source code pro आपका एक मोनोस्पेस्ड फ़ॉन्ट है। तो अलग अलग तरह के फ़ॉन्ट्स हमें मिलते हैं। अगर आपको हैंड राइटिंग टाइप का कुछ फ़ॉन्ट चाहिए तो पैसिफिको है। अभी अपने काम के लिए हम लोग ब्री सेरिफ यूज़ करते हैं क्योंकि हमें एक हेडिंग फ़ॉन्ट चाहिए, बहुत ज़्यादा बड़ा भी नहीं और बहुत ज़्यादा छोटा और सिंपल भी नहीं। इसे बोल्ड हम लोग ज़रूर करेंगे और टेक्स्ट साइज़ हम लोग थोड़ा सा बढ़ा देंगे, लगभग थर्टी रखते हैं। टेक्स्ट का कलर हम लोग क्योंकि ब्लैक पे लिख रहे हैं तो वाइट कलर से लिख सकते हैं। ऐसे अलग अलग कलर्स अवेलेबल हैं हमारे पास और हर कलर्स के अंदर वो उतने शेड्स हैं। जो अभी करंट थीम आपका सेलेक्ट हुआ हुआ है उसमें जो अवेलेबल कलर्स हैं कि स्लाइड शो जब हम लोग बनाते हैं तो पूरा स्लाइड्स एक ही कलर थीम पे हो तो वो काफ़ी कंसिस्टेंसी मिलती है उसके लिए। तो थीम के कलर्स में से कोई अगर आप चुनना चाहते हैं तो यहाँ है। और अगर आप कोई कस्टम कलर चुनना चाहते हैं, अगर ऑलरेडी आपने कुछ कस्टम कलर्स ऐड करके रखी हैं अपने डेस्कटॉप वेब ऐप से, तो वो यहाँ पे यूज़फुल होता है। एनीवेज, अब अभी हम लोग एक सिंपल सा वाइट कलर यूज़ करने वाले हैं, हल्का कम वाइट, और टेक्स्ट कलर हमने सेलेक्ट कर लिया है। ये हाईलाइट कलर भी काफ़ी अच्छी चीज़ होती है। हाईलाइट कलर पे हम लोग बाद में आते हैं। अब हम लोग पहले टेक्स्ट लिखते हैं। यहाँ पे अब हम लोग जैसे एक व्हाट्सएप मैसेज लिखते हैं वैसे ही अपना टेक्स्ट लिख सकते हैं। तो अब हम देख रहे हैं ये कि ये जहाँ पर आपका वाइट ऑन वाइट है वहाँ पे आप को पढ़ने में दिक्कत हो रही है, तो इसीलिए यहाँ पे हाईलाइट कलर का एक कॉन्सेप्ट है जिसमें आप कुछ टेक्स्ट को ऐसे सेलेक्ट करके और हाफ में हाईलाइट भी डाल सकते हैं। आपको अगर पूरे में हाईलाइट डालना है तो पूरे को सेलेक्ट कर लीजिए, या फिर आप इतने को सेलेक्ट कीजिए। अब इसमें हाईलाइट कलर डालने के लिए आपको फिर से टेक्स्ट फॉर्मेटिंग में जाना होगा और यहाँ एक हाईलाइट कलर डालना होगा। तो अगर हम रेड हाईलाइट कलर डाल देते हैं या फिर ब्लैक हाईलाइट कलर डाल देते हैं तो ये इसका लुक कुछ ऐसा आ जाएगा। और अगर हम ध्यान से देखें तो ये हाईलाइट सिर्फ इस कूल पे हुआ है एंड एक्चुअली एप्पल माउस पे नहीं हुआ है। तो ये एक कूल तरीका है अपने टेक्स्ट को और अच्छा बेहतर विजिबिलिटी देने के लिए। अगर आप अपने टेक्स्ट को और ज़्यादा हाईलाइट करना चाहते हैं तो आप इसमें एक्चुअली में एक शेप इंसर्ट कर सकते हैं। और फॉर एग्ज़ाम्पल आप एक बेसिक सा अपना एक रेक्टेंगल शेप इंसर्ट कीजिएगा, उसको आप थोड़ा सा फॉर्मेट कीजिएगा ऐसे और उसे कुछ कलर दीजिएगा। हम्म, इसे कलर देने के लिए हम एक फिल कलर दे सकते हैं, इसे हम बॉर्डर कलर दे सकते हैं, इसे हम बॉर्डर स्टाइल दे सकते हैं, इसे हम ड्रॉप शेडो दे सकते हैं। ड्रॉप शेडो बेसिकली आपका एक, जैसे मैं वाइट कलर का ड्रॉप शेडो अगर देना चाहूँ और एंगल डिस्टेंस थोड़ा सा बढ़ाऊँ इस ड्रॉप शेडो का तो आपको समझ में आएगा कि, और ब्लर रेडियस थोड़ा बढ़ा दूँ तो ये ड्रॉप शेडो को ब्लर करता है। ये ड्रॉप शेडो आपका ओरिजिनल बॉक्स से कितना दूर आएगा उसको डिफाइन करता है, और डिस्टेंस आपने बढ़ा दिया तो ये आपका एंगल बताता है कि आप किस एंगल पे उसको रखेंगे। खैर अभी हम ड्रॉप शेडो नहीं कर रहे हैं। मान लीजिए ये मेरा बॉक्स मैंने बना लिया और उसके बाद इसे इस पे डाला, और अब मैं चाहता हूँ कि ये जो आइटम है वो अपने से नीचे चला जाए, तो रीऑर्डरिंग के भी जो ऑप्शन है वो आपने इसमें बेसिकली नहीं दी है। इस मोबाइल मतलब मोबाइल फ़ोन में रीऑर्डरिंग की ऑप्शन नहीं रखी हुई है। तो फिर हमें ये करना होगा कि इसे पकड़ेंगे हम, इसे कट करेंगे, सॉरी इसे पूरी चीज़ को अंडू करेंगे, सिर्फ टेक्स्ट को पकड़े पकड़ने की कोशिश करेंगे हम, सिर्फ टेक्स्ट को पकड़ने की कोशिश की और इसे कट किया और इसे हमने यहाँ पे लाया और यहाँ पे फिर पेस्ट कर दिया। तो और फिर जो पूरा टेक्स्ट है उसको डबल क्लिक करके सेलेक्ट किया, लॉन्ग क्लिक करके ऐसे सेलेक्ट किया पूरे टेक्स्ट को, और यहाँ पे फिर हाईलाइट कलर हमने हटा दिया, नन कर दिया, और जो टेक्स्ट कलर है वो हमने ब्लैक रख दिया। तो ये भी एक तरीका होता है शेप दे के उसके ऊपर टेक्स्ट देना। अब हम लोग आएँगे, मान लीजिए हमें टाइटल के साथ कंटेंट का टेक्स्ट देना है, तो हम फिर से एक इंसर्ट टेक्स्ट करेंगे और अभी हमारे पास कोई बहुत वैसा टेक्स्ट है नहीं, पर यहाँ पे टेक्स्ट फील्ड है, इसे यहाँ से यहाँ लेते आएँगे। मूव करना, रिसाइज करना आसान है पावर पॉइंट google slides में, इसमें कोई परेशानी नहीं है। अब यहाँ पे डबल टैप करेंगे, करके हम अपना कुछ भी टेक्स्ट लिख सकते हैं। इसको एक हाईलाइट कलर देना ज़रूरी हो जाता है क्योंकि यहाँ पे आ, तो मान लीजिए अगर हम ब्लैक कलर का हाईलाइट कलर और वाइट कलर का टेक्स्ट कलर दे देते हैं और साइज़ को समवेयर अराउंड 18 रखते हैं, फॉन्ट थोड़ा सा चेंज करते हैं, हमें थोड़ा सा स्टाइलिश चाहिए मान लीजिए, तो उसके लिए हम लोग मान लीजिए मॉन्टसेराट यूज़ करते हैं। और मॉन्टसेराट एक्चुअली आपका आ, बहुत ज़्यादा रीडेबल फॉन्ट हो जाता है, तो लोगों को पढ़ने में काफ़ी मज़ा आता है उससे। So Apple mouse is a mouse with multiple features. It can slide and it can change between workspaces with simple trackpad like gestures. Gestures. It can also also has a hard click for when you need it. और इसके साथ हमारा एक इमेज और दो टेक्स्ट के साथ एक बैनर जैसा कुछ प्रिपेयर हो गया है। अब इसको मान लीजिए हमें शेयर करना है लोगों के साथ, तो इसे हमें एक्सपोर्ट करना होगा।
अब एक्सपोर्ट करने के लिए हमारे पास यहाँ पे ये तीन डॉट है। तीन डॉट में हमारे पास यहाँ पे शेयर एंड एक्सपोर्ट का ऑप्शन है। शेयर एंड एक्सपोर्ट में जाते हैं तो यहाँ पे हमारे पास एक सेव एज का ऑप्शन होता है और एक प्रिंट का ऑप्शन होता है। मान लीजिए हम सेव एज के ऑप्शन में गए तो हमें बहुत सारे फॉर्मेट्स मिलते हैं। जिन इमेजेस में आपने कैमरे से खींची गई फ़ोटो या फिर जो पिक्सल्स वाली फ़ोटो होती हैं वो यूज़ की हैं, उन्हें जेपेग में ही एक्सपोर्ट कीजिए। फ़ोटो है तो या तो जेपेग या तो पीएनजी में ही एक्सपोर्ट कीजिए। अगर काफ़ी सारे आइकन्स यूज़ हुए हैं या फिर कार्टून वाले आर्ट्स यूज़ किए हुए हैं तो पीएनजी में एक्सपोर्ट करना चाहिए। और अगर असली कैमरे से खींचे गए टाइप के फ़ोटोज़ यूज़ हुए हैं तो जेपेग यूज़ करना चाहिए। कुछ समझ में ना आए तो जेपेग यूज़ कर दीजिए। जेपेग इमेज, ओके। तो अब ये क्या करेगा कि अपने करंट स्लाइड का एक जेपेग इमेज बनाएगा, ठीक है। और इसको हम नाम दे देंगे एप्पल माउस डॉट जेपेग। अब अगला क्वेश्चन है कि इसे हम कहाँ सेव करेंगे, तो हम रवीश आर फाइव ज़ीरो थ्री में सेव करेंगे और अपने गूगल ड्राइव में एक नया फोल्डर बना देंगे जिसका नाम होगा एक्सपोर्टेड स्लाइड्स। इसे सेलेक्ट कर लेंगे और सेव कर देंगे। तो यहाँ हम देखेंगे कि एक फ़ाइल आ, हमारा एक्सपोर्टेड स्लाइड्स में सेव हो चुका है। अब हम google slides को बंद कर देंगे। हमें एक और ऐप की ज़रूरत है जिसका नाम है गूगल ड्राइव। गूगल ड्राइव में हम जाएंगे और अभी तुरंत हमने एक्सपोर्टेड स्लाइड्स नाम का एक फ़ोल्डर बनाया था, तो वो फोल्डर अभी टॉप में आ जाना चाहिए। आ, नहीं आ रहा है तो यहाँ पे हम जाएंगे, ये एक्सपोर्टेड स्लाइड्स फोल्डर है। हम देखेंगे कि हमारा इमेज यहाँ आ गया है। अब इसे हमें करना है डाउनलोड। हमने कर लिया इसे डाउनलोड। अब इस इमेज को हम कहीं से भी शेयर कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैं व्हाट्सएप में गया और अपनी मॉम के साथ ये इमेज शेयर करना चाहा, तो हम देखेंगे कि हमारे पास ये अब हमारे गैलरी में आ गया है और इसे हम सिर्फ सिंपली सेंड कर देंगे और उसके बाद जो भी व्हाट्सएप मैसेज या कुछ भी लिखना है। तो इस तरीके से हम google slides से एक पोस्टर बना के उसको शेयर कर पाए काफ़ी ईज़ के साथ।
That's it for today's presentation. और ये फ्लो काफ़ी सिंपल है, Google Slides as an app काफ़ी पावरफुल है। इसका मेन फ़ायदा ये है कि आपके क्लाउड में ये चीज़ सेव होते रहता है लगातार, अलग से इसे सेव करने की ज़रूरत नहीं है। और that is how we do things. Video अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, डेफिनेटली इसे सब्सक्राइब कीजिए। मैं इसका अगर और कुछ डाउट है तो कमेंट में डालिए एंड एक प्लेलिस्ट बना दूंगा।